हम है पेंसन के हकदार NPS यदि अच्छी है तो करमचारी ही भागी क्यों मुखिया सांसद और विधायक बने हुए अपवादी क्यों NPS यदि अच्छी है तो करमचारी ही भागी क्यों मुखिया सांसद और विधायक बने हुए अपवादी क्यों हम भी जनता के सेवक क्यों हम पे अत्याचार रुटा हुआ महसूस कर रहे हम तो भरे बजार हमको पैंसन दो सरकार हम है पैंसन के हकदार लोक तंत्र में राजा को परजा की सुननी पड़ती है प्रजा रहे खुश हाल तभी राजा की जैजै होती है ऐसे कैसे आप ही बोलो होगी जैजैकार नेता खाए रबड़ी मलाई हमको चटनी अचार हमको पैंसन दो सरकार हम है पैंसन के हकदार आप ही सोचो हाए बुढ़ा पा क्या क्या रूप दिखाएगा तन बुढ़ा आखें मद्यम तब कौन राह दिखलाएगा जीवन बोज लगेगा होगा तन और मन बीमार यही बुढ़ा पे की लाठी है यही तो है आधार हमको पैंसन दो सरकार हम है पैंसन के हकदार क्या यह लडाई चलेगी यूही सडकों से न्याया ले तक करमचारी का भागे लिखा क्या ग्यापन और का र्याले तक हम भी जतन करेंगे ऐसे मानेंगे नहीं हार हम भी जतन करेंगे ऐसे मानेंगे नहीं हार पीच भवर में नई आडोले मत खीचो पतवार हमको पैंसन दो सरकार हम है पैंसन के हकदार आख मिचोली बहुत हो गई अब जागो सरकार ओपीएस को लागू करके दो हमको उपहार ओपीएस ही मांग हमारी करोन अब इनकार जो गलती हो गई हो गई अब तो करो सुधार हमको पैंसन दो सरकार हम है पैंसन के हकदार मांगे रहे हैं बार बार तुमसे अपना अधिकार हमको पेंशन दो सरकार हम हैं पेंशन के हकदार